आज के इस वीडियो में हम बात करने चाह रहे हैं पीपल के व्रिक्ष के अध्भुत औशधी गुणों के बारे में पुरातन काल से ही भारती संस्कृती में पीपल का जो व्रिक्ष है उसे पूजी नहीं माना गया है महात्मा बुद्ध को भी बुद्धत्व बोधि व्रिक्ष याने पीपल के व्रिक्ष के नीचे बैट कर ही प्राप्त हुआ था इसे लिए इसे बोधि सत्व व्रिक्ष भी कहा जाता है नमस्कार मैं हूँ रवी वर्मा और आप मेरे साथ हैं डिजीज फ्री और नैचरल लाइफ स्टाइल के चैनल गोल्डन हेल्थ पर पीपल का जो पेड है वो हमारे देश में लगबद हर जगए पाया जाता है लेकिन लोग इसकी सिर्फ पूजा करते हैं लेकिन बहुत सारे लोग यह नहीं जानते कि इसके थेरापिटिक या मेडिसिनल यूज क्या होते हैं आरवेद के अमसार पीपल के पेड का हर भाग जो होता है वह मेडिसिनल गुणों से भरपूर होता है जैसे अगर आपको डिप्रेशन रहता हो चड़ी चड़ापन रहता हो उदासी इनता रहती हो तो ऐसे लोग अगर पीपल के वरिक्ष के नीचे प्रति दिन सुबह 10 से 15 मिनट या 20 मिनट तक बैठ जाए जाकर तो उनका आउसाद दूर होने लगता है इसी प्रकार अगर कोई बच्चा हाइपर अक्टिविटी का शिकार है तो उसे भी यदि 15-20 मिनट हम प्रति दिन पीपल के पेड़ के नीचे बैठाना शुरू करेंगे तो उसका जो हाइपर अक्टिव ब्रेन है वो धीरे धीरे शान्त होने लगेगा Modern Science ने भी ऐस्विकार किया है कि ऑक्सीजन देने की पीपल के पेड़ की जो शमता है वो बहुत चमतकारिक होती है क्योंकि यही एक मात्र ऐसा पेड़ है जो 1800 केजी कारबन डायकसाइड जो है वो सोकता है अब्सॉर्ब करता है लेकिन इसके बदले में हमें 2400 केजी ऑक्सीजन के प्रति दिन देता है इसलिए पीपल के पेड़ के नीचे अब हम बैठते हैं तो हमारे हार्ट पर और लंग्स पर इसका बहुत पॉजिटिव असर पड़ता है क्योंकि ऑक्सीजन की कैफिसिटी जो है वो हमारे हार्ट और लंग्स की बढ़ जाती है जिससे हार्ट हेल्थ भी अच्छी होती है और निमोनिया और अस्थमा जैसी बीमारियों में भी हमें फायदा होता है अब बात करते हैं पीपल के पत्तों के गुणों की तो मौडरन साइंस भी ऐसी विकार करता है कि पीपल के पत्तों में एक्सपेक्टोरेंट, डाइयूरेटिक और और ऑइंटमेंट की प्रॉपर्टीज होती है देखिए प्रकृती ने भी पीपल के पत्ते को कैसा बनाया है उसे हार्ट शेप का बनाया है इसका मतलब यह हुआ कि पीपल के पत्तों का काढ़ा हमारे हार्ट के लिए बहुत बेनिफीशियल होता है इसी तरह से अगर हम एरिज्मिया में इसका उप्योग करें, पाल्पिटेशन होने पे उप्योग करें या नॉर्मल हार्ट हेल्थ को अच्छा रखने के लिए पीपल के पत्तों के काढ़े का उप्योग करें तो यह बहुत लाबकारी होता है इसी तरह पीपल के जो पत्तों का काढ़ा है, वह लीवर की टॉक्सिसिटी को बहुत कम करता है याने जो hepatitis के शिकार हैं, liver cirrhosis के शिकार हैं, या fatty liver के शिकार है, उनको जो पीपल के पत्तों का काढ़ा है, वो प्रती दिन लेने से उन्हें बहुत लाब होता है अब पीपल के पत्तों का काढ़ा बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए? कि पीपल के फ्रेश पत्ते प्रती दिन आप ले आएं 10 से 12 पत्तों को अच्छी तरह धोकर उसकी उपर की नोग और नीचे की जो ढंठल है उसको काट दीजिए उसके बाद इसे 400 ml के लगभग पानी में इतना उबा लिए कि पानी 200 ml के करीब रह जाए अब इसे चान कर आप इसका नेमित प्रयोग कर सकते हैं नाश्टे के बाद इसे पी सकते हैं खाली पेट कर पिया इसका सेवन ना करें हाँ एक बात का और ध्यान रखिए कि अगर पीपल के पत्तों का आप उबाल रहे हैं तो इसे मिट्टी में, पीतल में या लोहे में ही उबालिये तभी यह जादा लाबकारी होगा एक बात का और ध्यान रखें कि जब भी पीपल के पत्तों का काड़ा आप बनाते हैं तो उसे बनाने के बाद काच के गलास में खाली कर लें और उसका उप्योग बनाने के आधा से पौन घंटे के भीतर कर लें तभी यह जादा लाबकारी होता है अब हम बात करते हैं पीपल के पेड़ की छाल की और इसके गुणों की तो मॉडन साइंस भी इस विकार करता है कि पीपल की जो छाल होती है वह विटामिन के से भरपूर होती है इसलिए इसके इसकिन के लिए उप्योग बहुत लाबकारी होते हैं जैसे एक्जीमा में, सोराइसिस में, ब्रूजिस में, एकने में, स्कार्स में इसमें पीपल की छाल का उपयोग अगर हम करेंगे तो यह बहुत लागकारी होगा अब छाल का उपयोग करने के लिए हमें इसको सुखा कर संड्राई करके इसका पाउडर बना लेना है और उसको 2 ग्राम या 3 ग्राम इस पाउडर को लेकर हलके गुन-गुने पानी के साथ इसका नेमित सेवन करना है इसके अलावा जिन लोगों में डाइरिया की शिकायत रहती है पेट लगातार खराब रहता है तो यह पेट की टॉक्सिसिटी को भी कम करता है तो चाल का जो पाउडर है वो 2-3 ग्राम लेकर गुन-गुने पानी के साथ प्रति दिन इस्तिमाल करें तो डाइरिया की शिकायत भी दूर होती है और डाइरिया में जो डिहाइडरेशन होता है वो भी इस चाल के पानी के सेवन से दूर होता है लेकिन अगर किसी को constipation की शिकायत होती है तो उसको पीपल के पत्तों का काढ़ा जो है वह रात को सोने से पहले नेमित रूप से लेना चाहिए जिन महिलाओं में excessive menstrual bleeding या जिन महिलाओं को लिकोर या याने श्वेद प्रदर की शिकायत है उन्हें भी पीपल के पेड़ की छाल का जो powder है उसका सेवन करना चाहिए अगर आप एक से दो ग्राम powder को गुनगोने पानी के साथ मिला कर प्रति दिन दो से तीन बार लेंगी तो इसमें आपको बहुत फायदा होगा पीपल का हमारा या व्रिक्ष इतने सारे और शदी गुणों की खान है कि सभी का बखान करना संभोई नहीं हो सकता है अब देखिए जैसे कि क्या है किसी को नाक से अगर bleeding होने की समस्या है नाक से खून आता है नकसीर फूटना जिसे हम कहते हैं तो पीपल के पत्तों का एक से दो बून दरस अगर नाक में डाल दिया जाए तो यह bleeding कतकाल बंद हो जाती है उसी तरह blood purification के लिए जो पीपल के बीज होते हैं उसका powder अगर शुद्ध शहद के साथ मिला कर लिया जाए तो blood का purification होता है और इसमें बहुत लाब पहुंचता है आयूरवैद में नीम और पीपल को kidney के रोगियों के लिए भी वरदान माना गया है अगर kidney के patients पीपल के पत्तों का एक चम्मच रस शाम के समय ले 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 तो उनका क्रिटनिल लेवल घटने लगता है तो पीपल इतने अद्भुत और शधिये गुणों वाला पौधा है कि यह हमारे शरीर के वात, पित और कफ सभी प्रकार के रोगों में बहुत अच्छा काम करता है चरक सहीता के अनुसार हमारे शरीर के 80 से भी ज़्यादा जटिल रोगों में पीपल का बहुत ज़्यादा लाब होता है तो आप भी कोशिश कीजिए कि पीपल के व्रिक्ष को अपने दैनिक जीवन से जोड़ें इसके पत्तों, छाल या गुठली के पाउडर का इस्तिमाल कीजिए या तो अपने हेल्थ टॉनिक के रूप में या अपने सिम्टम्स के अनुसार अपने रोगों के इलाज में ऐसा करके आप प्राकृतिक चिकित्सा से बहुत आसानी से जुड़ सकते हैं तो जाते जाते फिर वही एक बात कि अगर वीडियो पसंद आया हो तो संकोच ना करिए ततका लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए ताकि बहुत सारे लोगों को इसका फायदा पहुँचे थैंक्स फॉर वचिंग